Hello friends, welcome to BHU Study Capital. दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अप्रैल मंथ के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस को। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप BHU Study Capital के ऑनलाइन कोर्स के साथ जुड़ना चाहते हैं तो हमारे दिए गए इन दोनों व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके या फिर कॉल करके हमारे कोर्स के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। दोस्तों आप अगर यूजी या फिर पीजी किसी भी कोर्स की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे कोर्स के साथ जुड़ जाइए, जिससे कि आप सभी की तैयारी बेहतर हो सके Entrance Exam 2021 के लिए। दोस्तों ये जो वीडियो है अप्रैल मंथ के Current Affairs का, तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि इसके सारे क्वेश्चन वन लाइनर फॉर्मेट में होंगे। और दोस्तों मैं आप सभी को एक्स्ट्रा फैक्ट नहीं बताने वाला हूँ, क्योंकि एक्स्ट्रा फैक्ट अगर बताऊँगा एक्स्ट्रा फैक्ट अगर बताऊंगा दोस्तों तो वीडियो लंबी हो जाएगी, इसीलिए नहीं बताने वाला हूं। जब BHU Study Capital का लाइव सेशन आएगा उसमें आप सभी को एक्स्ट्रा फैक्ट कवर कराया जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन को और फटाफट क्वेश्चन को कवर करेंगे, जिससे कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में हाल ही में पश्चिमी घाट के अनुसंधान दल ने किस जीव की नई प्रजाति की खोज की है? तो किस जीव की नई प्रजाति की खोज की है अनुसंधान दल ने? तितली। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने तीसरे लॉकडाउन की घोषणा की है? फ्रांस देश के राष्ट्रपति ने तीसरे लॉकडाउन की घोषणा की है हाल ही में। हाल ही में किस राज्य ने महेंद्रगिरी दूसरे जैवमंडल दूसरे जैवमंडल रिजर्व का प्रस्ताव रखा है? उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, किस राज्य सरकार ने महेंद्रगिरी को राज्य के दूसरे बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में प्रस्तावित किया है? उड़ीसा। दोस्तों ये क्वेश्चन सेम है तो आप लोग याद रखिएगा और डिफरेंट देख लीजिए पढ़ करके आप लोग खुद। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में दो रहित ऊर्जा कुशल शहर बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? बिहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस देश ने संतिर अग्रसेना 2021 सैन्य अभ्यास में भारतीय सेना में भाग ली है? यहाँ पर में होगा, में भाग ली है बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में भारत के मुख्य हाल ही में भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? दोस्तों यहाँ पर आयुक्त नहीं लिखा है, लेकिन हाल ही में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? सुनील चंद्रा बने हैं, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में दुबई पैरा बैडमिंटन 2021 में भारत ने कितने पदक जीते हैं? दुबई में पैरा बैडमिंटन 2021 में कितने पदक भारत ने जीते हैं? तो 20 पदक जीते हैं, तो आप लोग याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, स्पोर्ट्स से क्वेश्चंस अक्सर आते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान से पढ़िएगा इस क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन क्या है मैं पढ़ता हूँ। हाल ही में भारत के अड़तालीसवें, याद रख लीजिए अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर होल्ड करता हूँ, आप सभी को बताता हूँ कि जो न्यायाधीश है ये अड़तालीसवें है, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। अगर आपसे कभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जाए कि हाल ही में मुख्य न्यायाधीश बने हैं या फिर सुप्रीम कोर्ट के नए न्यायाधीश बने हैं, तो वो कौन से नंबर के हैं? तो अड़तालीसवें हैं, ठीक है। अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है हाल ही में? तो N V Ram N V Ramana को किया गया है, ठीक है, तो याद रख लीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? हाल ही में संसदीय कार्य मंत्रालय के सचिव के रूप में सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ज्ञानेश्वर कुमार को नियुक्त किया गया है। सारे क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कोरोना वायरस के कारण 2021 में होने वाले टोक्यो ओलंपिक से बाहर होने वाला पहला देश कौन है? देखिए कोरोना वायरस का प्रकोप इतना ज़्यादा है कि सारे स्पोर्ट इवेंट्स कैंसिल हो रहे हैं, आईपीएल भी कैंसिल हो चुका है और जो ओलंपिक होना था टोक्यो ओलंपिक 2021 में, उससे भी देश बाहर होते जा रहे हैं। तो पहला देश जो बना है बाहर होने से, मतलब टूर्नामेंट से बाहर हो गया है ओलंपिक से, तो नॉर्थ कोरिया बाहर हो गया है, ये पहला देश बना है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में भारत के एयर बबल समझौते में किस देश को शामिल किया है? भारत ने एयर बबल समझौते में किस देश को शामिल किया है? श्रीलंका को शामिल किया है। यहाँ पर लंका गलत है दोस्तों, श्रीलंका को शामिल किया है, तो आप लोग याद रख लीजिएगा। और ये बबल क्या होता है? बबल का मतलब होता है दोस्तों, जो बबल के अंदर व्यक्ति रहते हैं वो ना तो अपने परिवार से मिलते हैं, किसी से मिलने की उन्हें अनुमति नहीं होती है, उसे ही बबल बोलते हैं। तो एयर बबल का मतलब यही एयर इंडिया होगा, और जिसे कि हवाई जहाज़ आ सके श्रीलंका और भारत के, इसीलिए समझौते के लिए शामिल किया है श्रीलंका को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? आईपीएल के बतौर कप्तान डेब्यू, आईपीएल के बतौर कप्तान डेब्यू पर शतक जड़ने वाले पहले बल्लेबाज हैं, तो कौन है? संजू सैमसन है। संजू सैमसन ने अपने डेब्यू कप्तानी में ही पहले ही शतक जड़ा था और ये पंजाब किंग्स के खिलाफ जड़ा था, ठीक है, मतलब शतक बनाया था डेब्यू में ही, अपने कप्तानी डेब्यू में। डेब्यू तो कब का ही कर चुके हैं, लेकिन इन्होंने जो पहला मैच खेला था उस मैच के कप्तान थे आईपीएल में, और पहले ही मैच में इन्होंने शतक जड़ दिया था बतौर कप्तान, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में भारत ने किस देश के साथ क्रिकेट ई स्पोर्ट प्रतियोगिता आयोजित की है? तो किस देश के साथ भारत ने क्रिकेट ई स्पोर्ट प्रतियोगिता आयोजित की है? तो ये आयोजित की है यूएसए के साथ, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? हाल ही में पंजाब ने किसे राज्य का कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन एम्बेसडर बनाया है? सोनू सूद को बनाया गया है दोस्तों, सोनू सूद को, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सन है, तो इसलिए आप लोग याद रखिएगा। ये काफ़ी चर्चा में रहे 2020 में, अब 2021 में भी ये चर्चा में ही है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में किस बैंक ने हाल ही में किस बैंक ने रिवार्ड्स एक दो तीन यानी कि एक सौ तेईस बचत लॉन्च किया है? तो एयरटेल पेमेंट बैंक ने किया है। ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर दोस्तों, जो मैंने आप सभी को ऊपर पढ़ाया था कि भारत का अगला चुनाव आयुक्त किसे नामित किया गया या फिर कौन बने हैं, तो वहाँ पर आयुक्त नहीं लिखा था। तो दोस्तों ये जो सत्रह क्वेश्चन है यहाँ पर रिपीट हो गया है। तो देखिए, हाल ही में भारत का अगला चुनाव आयुक्त किसे नामित किया गया है, जो अगले चुनाव आयुक्त बनेंगे वो सुनील चंद्रा है, तो आप लोग याद रखिएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस राज्य ने हाल ही में किस राज्य में स्थित तलचर थर्मल पावर प्लांट को बंद कर दिया गया है? तो किस राज्य में स्थित है तलचर थर्मल पावर प्लांट जिसको बंद कर दिया गया है? उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में सुरेंद्र कुमार को किस राज्य का उप लोकायुक्त नियुक्त किया गया है? उत्तर प्रदेश राज्य का लोकायुक्त लोकायुक्त नियुक्त किया गया है सुरेंद्र कुमार को, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में भारत ने कोरोना वायरस की कौन सी तीसरी वैक्सीन के आपातकालीन उपयोग की मंजूरी दी है? स्पुतनिक वी को दी है। ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने चंद्रमा पर रोवर राशिद भेजने की घोषणा की है? तो किस देश ने चंद्रमा पर रोवर राशिद भेजने की घोषणा की है? यूएई ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में भारत के बाईसवें लॉरिस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड 2021 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? स्पेन करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला राज्य कौन सा है जिसने अपने टेक्स्ट बुक जिसने अपने टेक्स्ट बुक के लिए ई लाइब्रेरी तैयार किया है? तो बिहार है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने आर्टेमिस मिशन के तहत पहली बार एक अश्वेत पुरुष को भेजने की घोषणा की है? ठीक है, तो नासा ने की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? उत्तर प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? संजय यादव। याद रख लीजिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में ई पंचायत पुरस्कार 2021 किस राज्य ने जीता है? किस राज्य ने जीता है ई पंचायत पुरस्कार 2021? उत्तर प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता है? तो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता है? सरिता मोर ने जीता है। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, सारे वन लाइनर फॉर्मेट में है और इनका पीडीएफ आप सभी को हमारे Telegram channel BHU study capital पर मिल जाएगा, या फिर हमारा Telegram BHU entrance exam download BHU entrance exam join कर सकते हैं, वहाँ पर भी मिल जाएगा। दोस्तों अगर कुछ बोलने में इशू हो जा रहा है उसके लिए से सॉरी, क्योंकि काफ़ी दिनों पर वीडियो बना रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है मेरे को।
ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में किस देश ने रूस से 60 मिलियन टीके खरीदने की घोषणा की है? तो किस देश ने रूस से 60 मिलियन टीके खरीदने की घोषणा की है? ईरान ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में हाल ही में विस्टन अल्म हाल ही में विस्टन अल्माक क्या है अल्मनाक हाल ही में विस्टन अल्मनाक ने 2010 के दशक का सर्वश्रेष्ठ वनडे क्रिकेटर किसे चुना है? तो विराट कोहली को चुना है। दोस्तों विराट कोहली ने 2010 का जो दशक है इसमें काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है वनडे क्रिकेट में, इसीलिए इन्हें चुना गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में believe what life and cricket taught me ये किसकी आत्मकथा है? तो सुरेश रैना की है, सुरेश रैना, और ये 2021 में प्रकाशित की जाएगी। Believe what believe what life and cricket taught me, ठीक है, ये सुरेश रैना की आत्मकथा कथा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, कौन सा संस्था पहली बार अंतर्राष्ट्रीय खाद्य प्रणाली शिखर सम्मेलन आयोजित करेगा? कौन सा संस्था? तो यूएन करेगा। ठीक है, तो याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस राज्य ने हाल ही में किस राज्य के थेरवाद बौद्ध समुदाय ने संघ केन समारोह मनाया है? तो अरुणाचल प्रदेश ने मनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, भारत ने अपने पहले भारत ने अपने पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान की सहयोग गगनयान में सहयोग के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो किस देश के साथ समझौता किया है? फ्रांस के साथ समझौता किया है भारत ने अपने पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान के सहयोग के लिए। ठीक है, सही गगनयान में सहयोग के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में हाल ही में कौन सा देश विश्व टेबल टेनिस चैंपियनशिप की मेज़बानी करेगा? अमेरिका करेगा। दोस्तों स्पोर्ट्स से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं आप लोग सही से याद करिएगा, जिससे कि स्पोर्ट के क्वेश्चन अक्सर एंट्रेंस एग्जाम में बन जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद की बैठक हाल ही में राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की? पीयूष गोयल ने की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस देश ने भारत में पहला mega food mega food park शुरू किया है? तो इटली ने शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में गोवा के नए राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सुनील अरोरा को। ठीक है, ध्यान से पढ़िए दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गोवा के नए राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया है? तो सुनील अरोरा को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में दुनिया का पहला देश कौन सा बना है जहां मास्क को पहनने का आदेश दिया ना पहनने का आदेश दिया गया है? ठीक है, दुनिया का कौन सा पहला ऐसा देश है जिसने कहा है अपने पब्लिक से या फिर वहाँ की जनता से कि आप मास्क ना पहनिए? तो वो देश है इजराइल। अब भला इनको बताइए, इनको समझाइए, यहाँ पर कोरोना से इतनी स्थिति बिगड़ी हुई है और ये बोल रहे हैं कि मास्क ना पहनिए, काफ़ी महान होंगे इसीलिए। फ़िलहाल हमारे देश को अभी कोरोना से मुक्त कराना है तो दोस्तों आप लोग आप लोग घर में ही रहिए, सुरक्षित रहिए, अपने परिवार को सुरक्षित रखिए, stay home stay safe, okay. पढ़ाई लिखाई आपकी चलती रहेगी, आराम से आप ऑनलाइन पढ़ते रहेंगे, ठीक है। अपने घर पर रहिए, हमारे कोर्स के साथ जुड़िए, या फिर अगर नहीं जुड़ पा रहे हैं तो भी आप हमारे यूट्यूब चैनल से पढ़िए, क्योंकि यहाँ पर आप सभी को फ्री ऑफ कॉस्ट भी पढ़ाया जाएगा। पैड अगर करेंगे तो पैड में भी आप सभी को पढ़ाया जाएगा। तो अपनी तैयारी को कंटिन्यू करते रहिए। जून के बाद ही एग्ज़ाम होगा, फॉर्म का तो अभी पता नहीं है, बट आएगा, फॉर्म भी आएगा, लेकिन कोरोना से बच के रहिए, ठीक है। चलो अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में हुई सीनियर एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2021 में भारत किस स्थान पर रहा है? तीसरे स्थान पर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में यूपीएससी यानी लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? संजय श्रीनेता बने हैं। ये याद कर लो दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो ये वीडियो देख रहे हैं, उनका जो एम है वो यूपीएससी ही है, यूपीएससी ही करना चाह रहे हैं। तो यूपीएससी के अध्यक्ष बने हैं, जो नए अध्यक्ष बने हैं वो संजय श्रीनेता बने हैं, तो याद रख लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोरोना रोगियों के लिए सैन्य संसाधनों का उपयोग करने की घोषणा की है? मध्य प्रदेश ने की है। मध्य प्रदेश के सरकार ने कहा है कोरोना रोगियों के लिए अगर हमें सैन्य संसाधनों का उपयोग करना पड़े तो कर सकते हैं, इसीलिए घोषणा की है कि सैन्य संसाधनों का उपयोग करने की घोषणा की है मध्य प्रदेश सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईटीबीपी द्वारा water sport and adventure institute की स्थापना की गई है, कहाँ पर की गई, किस राज्य में? उत्तराखंड में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में माउंट अन्नपूर्णा को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? प्रियंका मोहिते बनी है। प्रियंका मोहिते ने अन्नपूर्णा जो शिखर है उसको, माउंट शिखर है उस पर चढ़ने में फतेह हासिल की है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में विश्व प्रेस सूचकांक 2021 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? नॉर्वे रहा है। नॉर्वे की मीडिया शीर्ष पर रही है। हमारे देश की मीडिया कहाँ रही है दोस्तों? 140 प्लस के बाहर। देखिए कितना अच्छा रिकॉर्ड है हमारे देश की मीडिया की, इतना सत्य वचन बोलते हैं हमारे देश की मीडिया। यहाँ पर क्या बताएं आप सभी को, जब एग्ज़ाम नहीं हो पा रहे थे तो इतने सारे धरना प्रदर्शन दिए जा रहे थे छात्रों के द्वारा, लेकिन मीडिया सुन ही नहीं रही थी। हमारे देश की इतनी महान मीडिया है, बस उनको एक लेटेस्ट न्यूज़ चाहिए जिस पर सारा दिन चलाते रहे। इसकी वजह से क्या हुआ है कि जब विश्व में प्रेस का सूचकांक जारी किया जा रहा था तो उसमें हमारे देश की मीडिया को 140 के बाहर रखा गया है। 140 अप्रोक्स 144 होगा या फिर 145 होगा, एक सौ उनतालीस तो नहीं है हमारे देश की मीडिया का स्थान। और ये ऐसी रेस है कि यहाँ पर जो पीछे जाता है वो पीछे ही चला जाता है। हमारे देश का जो मीडिया था वो कभी अस्सी हुआ करता था, धीरे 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 आज तो डेढ़ सौ के करीब पहुंच चुका है। और इसे हम लोग क्या कहते हैं, हमारे देश का चौथा स्तंभ है मीडिया। बहुत अच्छे अच्छे पत्रकार आए हैं तो उन्हीं की वजह से थोड़ा बहुत है। तो खैर ये सब बात की बात है। चलिए हम पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, हाल ही में, ये तो मैंने पढ़ा दिया, हाल ही में किसने स्टार्टअप इंडिया सीड फंड योजना शुरू की है? तो पीयूष गोयल ने शुरू की है, ठीक है, तो याद रखिएगा। और ऊपर भी मैंने बताया था आईटीबीपी द्वारा water park sport and adventure institute, ये उत्तराखंड। और एक पीयूष गोयल वाला और था दोस्तों, एक मिनट, ये था दोस्तों, राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की? पीयूष गोयल ने। तो पीयूष गोयल ने क्या है, पीयूष गोयल दोस्तों जो है ये अभी हाल ही में बहुत चर्चा में रहे, तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आप सभी को याद रखना चाहिए, इसीलिए मैं स्क्रॉल करके उसको मैंने फिर से रिपीट किया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण के तहत स्वास्थ्य कर्मियों के लिए बीमा कवर कितना है? मतलब अभी प्रधानमंत्री कल्याण योजना के तहत स्वास्थ्य कर्मियों के लिए बीमा की सुविधा की गई तो कितना राशि है? तो 50 लाख की है। दोस्तों यहाँ पर कोविड नाइन्टीन से स्वास्थ्य कर्मी लड़ रहे हैं, तो ये कोरोना वायरल वॉरियर है, माफ़ कीजिएगा थोड़ा बोलने में इशू है, कोरोना योद्धा है, तो इसीलिए इनका जो बीमा किया गया वो 50 लाख का, ठीक है, प्रधानमंत्री कल्याण गरीब कल्याण के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में किस राज्य ने नो मास्क नो मूवमेंट अभियान शुरू किया है? तो किस राज्य ने शुरू किया है? राजस्थान ने शुरू किया है, ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में दक्षिण कोरिया के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? दक्षिण कोरिया के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? किम बू क्यूम, ठीक है, तो याद रखिएगा किम बू क्यूम दक्षिण कोरिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं। दोस्तों दक्षिण कोरिया की एक मोबाइल कंपनी है जिसका नाम है सैमसंग, तो आप लोग याद रखिए सैमसंग। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा, हाल ही में किस राज्य ने पूरी श्रद्धा और उत्साह के साथ गरिया पूजा गरिया पूजा मनाया है? तो ये त्रिपुरा ने मनाया है, ठीक है, तो याद रखिएगा। ये क्वेश्चन आप सभी के लिए बन सकता है कि गरिया पूजा कहाँ पर मनाया जाता है? त्रिपुरा में मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने वाई एस आर शून्य ब्याज फसल ऋण योजना शुरू की है? तो आंध्र प्रदेश राज्य ने शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिका में एसोसिएट अटॉर्नी जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है? विनीता गुप्ता को नियुक्त किया गया है। ये भारतीय अमेरिकी यानी भारत में रहने वाली थी पर ये अमेरिका में रहती है, तो इसे इसलिए इन्हें भारतीय अमेरिकी कहा जाएगा। तो भारतीय अमेरिकी को अमेरिका की एसोसिएटेड एसोसिएट अटॉर्नी जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है विनीता कुमार को, विनीता कुमार को, वनीत कुमार को, माफ़ कीजिए, वनीत गुप्ता को, माफ़ कीजिएगा थोड़ा वनीत गुप्ता को, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में ऑक्सीजन की कमी को लेकर भारत में कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया है? ऑपरेशन ऑक्सीजन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में किसे हाल ही में किसे रासायनिक हथियार निषेध संगठन का बाहरी लेखा परिषद चुना गया है, लेखा परीक्षक चुना गया है? तो गिरीश चंद्र मुर्मू को चुना गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई ने किसे एचडीएफसी का अंशकालिक चेयरमैन नियुक्त किया है? तो अतनु चक्रवर्ती को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में आईसीसी ने किस देश के क्रिकेटर कादिर खान, कादिर अहमद खान को पाँच साल का प्रतिबंध लगाया है? आईसीसी ने, ठीक है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने कादिर खान, कादिर खान एक क्रिकेटर है जो यूएई के हैं, इन पर पाँच साल का प्रतिबंध लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में विश्व युवा मुक्केबाज चैंपियनशिप किस देश में आयोजित किया गया था? इस चैंपियनशिप में भारतीय महिलाओं ने सात स्वर्ण पदक जीते हैं। विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप पोलैंड में आयोजित किया गया था, यहाँ पर भारतीय महिलाओं ने सात स्वर्ण पदक जीते हैं, तो याद रखिएगा, ठीक है। तो किस देश में आयोजित किया गया था? पोलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में कोलकाता हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राजेश बिंदल को नियुक्त किया गया है। दोस्तों इस वीडियो में मैंने आप सभी को दो से तीन, तीन मुख्य न्यायाधीश नियुक्त होने की बात बताई है। तीन सारे तीन क्वेश्चन है दोस्तों इसमें, तो उन तीनों क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में किस देश ने अपने पाठ्यक्रम में महाभारत और रामायण को शामिल किया है? तो किस देश ने अपने पाठ्यक्रम में महाभारत और रामायण को शामिल किया है? सऊदी अरब ने शामिल किया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने किस देश को चार हजार ऑक्सीजन कॉन्सन्ट्रेटर्स प्रदान करने की घोषणा की है? तो भारत को किया है डब्ल्यू एच ओ ने चार हजार ऑक्सीजन कॉन्सन्ट्रेटर्स, ठीक है। तो आप लोग याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। W H O, W H O की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? ये सात अप्रैल, ठीक है, सात अप्रैल 1948 को हुई थी, ठीक है। तो याद रखिएगा, इसका जो मुख्यालय है वो जेनेवा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाल ही में सिप्री की रिपोर्ट के अनुसार, यानी S I P R I SIPRI की रिपोर्ट के अनुसार 2020 में दुनिया का सबसे बड़ा सैन्य खर्च करने वाला देश कौन सा है? मतलब अपनी सेना पर सबसे ज़्यादा खर्चा करने वाला कौन सा देश है? 2020 में सबसे ज़्यादा खर्चा किया था, तो अमेरिका है, ठीक है। तो याद रखिएगा दोस्तों, इसमें जितने भी क्वेश्चन है वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, वो आप सभी को हमारे टेलीग्राम चैनल से ये पीडीएफ आप सभी को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अप्रैल मंथ के सभी महत्वपूर्ण दिवस को भी कवर कर लेते हैं। तो पहला क्या है दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को। नेक्स्ट है भीमराव अंबेडकर जयंती दिवस कब मनाया जाता है? चौदह अप्रैल को। नेक्स्ट है विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? सत्रह अप्रैल को। विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? अट्ठारह अप्रैल को। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, विश्व पृथ्वी दिवस या फिर वर्ल्ड अर्थ डे की कब मनाया जाता है? बाईस अप्रैल को मनाया जाता है। और विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस कब मनाया जाता है? तेईस अप्रैल को। तो दोस्तों ये सारे इंपॉर्टेंट दिवस थे और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो मैंने आप सभी को कवर करा दिया। दोस्तों अगर बोलने में कुछ इशू रहा होगा या फिर कहीं गलत रहा होगा उसके लिए से सॉरी, क्योंकि बहुत दिनों बाद वीडियो बना रहा हूँ। एक्चुअली मैं कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव हो गया था, इसीलिए Current Affairs का वीडियो नहीं बना पा रहा था। बहुत दिनों बाद मैंने वीडियो बनाया है और ये अप्रैल मंथ का पूरा बना है। इसका पीडीएफ फाइल आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा टेलीग्राम एक और है जिसका नाम है BHU Entrance Exam, वहाँ से भी इसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे BHU Entrance Exam Telegram channel को आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर डेली बेसिस पे क्विज होता है और हर संडे को टेस्ट भी करवाया जाता है, तो वहाँ उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Current Affairs का वीडियो। और हाँ दोस्तों, पहले मैं आपको बता दूं कि अब आप सभी को हर महीने में एक से लेकर के दस तारीख के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs का वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों आप सभी को दस तारीख को एक मई से लेकर के दस मई के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन का वीडियो मिल जाएगा। तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो काफ़ी लंबी होती जा रही है, इसके लिए वीडियो का अंत करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।